दोस्तों edigitalglobe चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ।
अगर सहारा में आपका भी पैसा फंसा है तो बड़े आसानी से आएगा। सहारा में फंसे हुए पैसे आपके होंगे वापस। सुप्रीम कोर्ट से आई एक अच्छी खबर, ग्रुप को दिया अहम आदेश। दोस्तों, निवेदन करता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि भविष्य में ऐसी जानकारी सबसे पहले और सबसे तेज़ देखने को मिलती रहे। सहारा में जिनके पैसे फंसे हैं उन निवेशक धारकों के लिए एक अच्छी खबर है। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को सहारा समूह को अहम आदेश दिया है। अदालत ने शीर्ष अधिकारियों और मौजूदा शेयरधारकों के बारे में जानकारी देने के साथ ही संपत्तियों की सूची भी उपलब्ध कराने को कहा है। अदालत ने कहा कि इन संपत्तियों को बेचकर दस हजार करोड़ रुपए जुटाए जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को सहारा समूह से कहा कि वह अपने शीर्ष अधिकारियों और मौजूदा शेयरधारकों के बारे में जानकारी देने के साथ ही उन संपत्तियों की भी सूची उपलब्ध कराए जिन्हें बेचकर दस हजार करोड़ रुपए जुटाए जा सकते हैं। निवेशकों का पैसा लौटाने के लिए यह राशि सेबी सहारा रिफंड खाते में जमा कराई जानी है। सुप्रीम कोर्ट ने दिया था ये सख्त निर्देश। शीर्ष अदालत ने 31 अगस्त 2012 को सहारा समूह की कंपनियों Sahara India real estate corporation limited, S I R E C L और Sahara housing investment corporation limited S H I C L को निर्देश दिया था कि वे निवेशकों से एकत्र की गई राशि को तीन महीने के भीतर 15% प्रतिवर्ष ब्याज के साथ सेबी को वापस करें। दोस्तों, इतना नहीं, आपको बता दूं कि इस तरीके से आने वाले समय में सहारा को लेके सरकार बहुत कुछ करने जा रही है। दोस्तों, सहारा के एक एक रुपए अब आपके खाते में आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, सहारा को लेकर सरकार ने क्या अब सुप्रीम कोर्ट ने भी एक बहुत बड़ा अपडेट दे दिया है। इसके तहत आपको एक एक रुपया आपके खाते में अब मिलेगा। निवेदन करता हूं, अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि ऐसी जानकारी आपको देखने को मिलती रहे। दोस्तों, आपको बता दूं, अब सहारा में फंसे हुए पैसे, जो भी पैसे हैं वो सारे पैसे अब इसका समाधान अदालत निकाल चुकी है। जस्टिस संजीव खन्ना, एम एम सुंदरेश और बेला एम त्रिवेदी त्रिवेदी की पीठ ने बुधवार को कहा कि निवेशकों का पैसा लौटाने के लिए न्यायालय का कोई व्यावहारिक समाधान निकालना होगा, क्योंकि यह मामला एक दशक से अधिक समय से लंबित है। सहारा समूह ने इस पर क्या कहा है, आइए जान लेते हैं। सहारा समूह ने कहा कि वह करीब दस हजार करोड़ रुपए जमा कराने के लिए कोई योजना पेश करेगा। यह मामला बार बार नहीं चल सकता। न्यायालय द्वारा पच्चीस हजार करोड़ रुपए जमा कराने का निर्देश दिए जाने के बाद से 10 साल से अधिक समय बीत चुका है। हमें कोई व्यावहारिक समाधान निकालना होगा, क्योंकि कंपनी ने अब तक सिर्फ पंद्रह हजार करोड़ रुपए ही जमा कराए हैं। ग्रुप की तरफ से पेश हुई है वकील कपिल सिब्बल। जी हाँ दोस्तों, जो ग्रुप यानी कि सहारा ग्रुप ने अपने वकील कपिल सिब्बल को पेश किया है। कपिल सिब्बल ने आखिर क्या कहा, आइए जानते हैं। जस्टिस खन्ना ने कहा कि सहारा समूह की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने मंगलवार को बताया कि कंपनी शेष राशि जमा करने के लिए कार्य योजना प्रस्तुत करेगी। सेबी की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता अरविंद दातार ने कहा कि 2013 में सुब्रत राय के निधन के बाद कोई नहीं जानता कि कंपनी का नेतृत्व कौन करेगा और अदालत के आदेश के अनुपालन में वह पैसा कैसे जमा करेगी। तो यकीनन दोस्तों, आप इस चीज़ को जान लीजिए कि अब सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी खबर जो आ चुकी है, मैंने आपको बता दिया। अब ग्रुप को भी ये अहम दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। निवेदन करता हूँ, अगर वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।
नमस्कार दोस्तों, edigitalglobe चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएं सब्सक्राइब का बटन और घंटी जरूर दबाएं।